दोस्तों, इस पावर सप्लाई को अच्छे से देखिए, ये एक LG कंपनी का 32 इंच टीवी के अंदर इस्तेमाल की जाती है सबसे ज़्यादा यही वाला पावर सप्लाई। तो इस पावर सप्लाई के अंदर फॉल्ट क्या है, जो कि आज के इस वीडियो में आपको पूरा एक्सप्लेन करूंगा, रिपेयर करके भी दिखाऊंगा। क्या है कि इस पावर सप्लाई के अंदर सारे कंपोनेंट सही है, फिर भी क्या है कि इसके अंदर से हमें आउटपुट वोल्टेज नहीं देखने को मिल रहा है। तो किसी भी इलेक्ट्रॉनिक्स को, गैजेट्स को रिपेयर करने से पहले हमें इसका आउटपुट और इनपुट वोल्टेज चेक करना होता है। देखिए, इसका इनपुट वोल्टेज आपको देखने को मिल रहा है 240 वोल्ट, यानी कि 240 वोल्ट के आसपास इसका इनपुट देखने को मिल रहा है, जो कि एसी सप्लाई होता है। अब मैं मल्टीमीटर को डीसी में सेट करता हूं, उसके बाद आउटपुट दिखाता हूं। इस पावर सप्लाई के आउटपुट में हमें तीन वोल्टेज देखने को मिलेंगे। एक तो 3.5 वोल्ट स्टैंड बाय होने से पहले ही देखने को मिलेंगे, उसके बाद हमें 28 वोल्ट और 40 वोल्ट ये तीन वोल्टेज मिलेंगे। यहाँ पे 3.5 वोल्ट के जगह 1.1 वोल्टेज दिखा रहा है, यहाँ पे 28 वोल्ट के जगह 14-13 वोल्ट दिखा रहा है। ये कोई सही वोल्टेज नहीं है दोस्तों। उसके बाद यहाँ पे हमें 40 वोल्ट के आसपास मिलना चाहिए, लेकिन यहाँ पे कितना मिल रहा है, बिल्कुल जीरो जीरो, यानी कि हमें तीनों जगह से जो वोल्टेज है वो हमें स्टेबल वोल्टेज नहीं मिला है, जितना मिलना चाहिए था उतना नहीं मिला है। लेकिन इसका इनपुट का सेक्शन जो है ना वो बिल्कुल प्रॉपर काम कर रहा है। जैसे कि हमें मॉसफेट के ड्रेन पे जो हमें 300 वोल्टेज के आसपास मिलना चाहिए वो भी वोल्टेज बिल्कुल मौजूद है। स्टार्टिंग सप्लाई जो 14 वोल्ट होता है वो देखिए वो कितना ब्लिंकिंग कर रहा है, स्टेबल यहाँ पे नहीं है, यानी कि ये कम ज़्यादा कम ज़्यादा होते जा रहा है। यहाँ पे हमें स्टेबल वोल्टेज मिलना चाहिए 15 वोल्टेज के आसपास, तो वो वोल्टेज फ्लैक्चुएशन हो रहा है 5 वोल्ट से लेकर जो मतलब 9 वोल्ट से लेकर 14 वोल्ट तक। तो हमें यही प्रॉब्लम को अगर सॉल्व करना है या किसी भी SMPS power supply के अंदर इस टाइप का प्रॉब्लम आपको देखने को मिले तो आपको कैसे इसको रिपेयर करना है आज के इस वीडियो में जान लीजिए। खास करके जो लोग नया नया टेक्नीशियन फील्ड में आ रहे हैं उनके लिए तो बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है ये वीडियो है। अगर हमें इस टाइप का प्रॉब्लम को हमेशा के लिए दूर करना है तो हमें इस पावर सप्लाई को मॉडिफाई करना पड़ेगा, क्योंकि अगर आप एक एक करके सारे कंपोनेंट्स को चेक करने जाओगे तो आपको हर एक कंपोनेंट्स बिल्कुल प्रॉपर देखने को मिलेंगे। लेकिन यहाँ पे जो हमारा पी डब्ल्यू एम आई सी है ना, इस पी डब्ल्यू एम आई सी के अंदर कुछ गड़बड़ी हो जाने के वजह से इसका जो डेटा है ना वो सही से आउटपुट नहीं हो रहा है। डेटा का मतलब जो हमारा स्क्वायर सिग्नल आउटपुट होता है, क्लॉक सिग्नल आउटपुट होता है, हमें आउटपुट के हिसाब से वो सही से आउटपुट नहीं हो पा रहा है, जिसके कारण हमें सही से वोल्टेज आउटपुट में देखने को नहीं मिल रहा है। तो अब अगर हमें इसको रिपेयर करना है तो दो चीज़ें हमें करना पड़ेगा, एक तो मॉडिफिकेशन, दूसरा हमें दो चीज़ चेंज करना पड़ेगा। एक तो हमारा पी डब्ल्यू एम आई सी, दूसरा मेन जो पावर मॉसफेट होता है उसको हमें चेंज करना पड़ेगा। तो जब ये पावर सप्लाई हमारे पास repairing होने के लिए आया था तो कोल्ड टेस्टिंग में तो ये पास हो चुका था, लेकिन जैसे ही हम लोग इसको हॉट टेस्टिंग करने लगा तो मुझे पता चला कि इसका जो वोल्टेज है वो स्टेबल नहीं है, जिसके कारण आउटपुट में हमें वोल्टेज कोई भी नहीं बन रहा है। तो अगर हमें इसको रिपेयर करना है तो सबसे पहले तो हमें आईसी और मॉसफेट को बाहर निकालना है और उसके जगह पे कौन सा नंबर का आईसी लगाना है ये भी आपको पता चल जाएगा। अभी फिलहाल के लिए मैं क्या करता हूँ कि इसके अंदर जो चार्ज स्टोर होकर रह गया है वो हम डिस्चार्ज कर लेते हैं, क्योंकि SMPS power supply के अंदर जो मेन फिल्टर कैपेसिटर होता है वो बहुत ही ज़्यादा हाई वैल्यू का होता है। इसलिए जब भी आपको भी SMPS repairing करने जाओ, हॉट टेस्टिंग के बाद आपको डिस्चार्ज जरूर कर लेना होगा। मैंने देखा कि बहुत सारे टेक्नीशियन क्या करते हैं कि दोनों लेग्स को शॉर्ट करने के बाद या शॉर्ट करके डिस्चार्ज करते हैं, लेकिन वो तरीका बिल्कुल गलत है। उसके वजह से हमारा जो कैपेसिटर है उसका लाइफ भी कम हो जाती है और ज़्यादा दिन तक नहीं चलती है। इसलिए जब भी आप कोई भी कैपेसिटर को डिस्चार्ज करोगे तो आप एक सौ वाट का बल्ब ले लीजिए, उसके मदद से डिस्चार्ज कर लीजिए, आपका जो कैपेसिटर है उसका खराब नहीं होगा और वो ज़्यादा दिन तक भी चलेंगे। तो अभी फिलहाल के लिए देखिए कि एलजी या सैमसंग का जो ओरिजिनल मदरबोर्ड होता है या टीवी का जो मदरबोर्ड होता है उसके अंदर ग्लू से लिक्विड मतलब लिक्विड जैसा ग्लू के साथ उसको चिपकाया हुआ रहता है। इसीलिए हमें सबसे पहले तो उसको हटाना पड़ेगा और हटाने के बाद हम थोड़ा सा हीट देंगे और हीट देने के बाद क्या करेंगे, पेस्ट लगाएंगे। पेस्ट लगाने से क्या होगा कि हमारा जो आईसी है बहुत ही आसानी से बाहर निकल आएंगे। आप लोगों ने बहुत सारे लोग एक्सपीरियंस किए होंगे कि कई बार हम लोग ज़्यादा हीट दे देते हैं पीसीबी के ऊपर, उसके बाद जो ट्रैक्स होते हैं वो उखड़ जाती है, उसके साथ ही साथ जो हमारा पीसीबी के अंदर प्रिंट होती है वो भी उखड़ जाती है। ये क्यों होता है? क्योंकि हमें ज़रूरत से ज़्यादा वहाँ पे हीट दे देता हूँ, जिसके कारण हमारा सारे के सारे ट्रैक्स उड़ जाती है। तो जब भी हम लोग कोई भी पीसीबी से कोई भी कंपोनेंट्स, खास करके एसएमडी कंपोनेंट्स को निकालता हूँ, तो हम लोग सबसे पहले उसके ऊपर पेस्ट को इस्तेमाल करता हूँ और उसके बाद जो हीट गन होता है, जो हॉट गन होता है, वहाँ पे हम लोग 400 वोल्टेज या 400 टेम्परेचर सेट करके रखता हूँ। उसके बाद हम लोग निकालता हूँ। देखिए कितने आसानी से हमारा ये आईसी बाहर निकल आ चुका है। ऐसे तो आपको आईसी का नंबर नहीं पता चल रहा है, तो चलिए मैं अपने इस आईसी को माइक्रोस्कोप के नीचे लेकर जाता हूँ। उसके बाद हमारे पास एक नया आईसी और जो पुराना आईसी है उसका दोनों का नंबर क्या है वो आपको पता चल जाएंगे। दोनों का सेम नंबर ही है, लेकिन दोस्तों अगर ये आईसी आपको चाहिए तो आपको हमारे वेबसाइट से मिल जाएंगे। देखिए इस आईसी का नंबर, ये हमारा पुराना वाला आईसी जिसके ऊपर लिखा हुआ है S G C one S three one one, यानी कि S C one S three one one number है पुराना वाला, और नया वाला भी देखिए सेम टू सेम नंबर का एस सी वन, उसके बाद क्या लिखा हुआ है S three one one, same to same number का आईसी। लेकिन दोस्तों आपको यहाँ पे थोड़ा सा दिक्कत आ सकती है, क्योंकि हमें मदरबोर्ड के अंदर से जो पहले से बोर्ड या आईसी लगा हुआ मिला था उसके अंदर जो लेग था वो सात था, लेकिन हमारा जो नया वाला आईसी है उसके अंदर आठ लेग है। तो आपको अब लग रहा होगा कि हमें अगर सेवन पिन आईसी के जगह एट पिन का आईसी लगा देंगे तो ये सही से चलेगा या नहीं।
तो इसके पीछे का जो फंडा है ना, आपको समझा देता हूँ। जब भी एलजी वालों ने इस बोर्ड को डिजाइन करा था या मैन्युफैक्चर करा था, तो उस टाइम जो आईसी मैन्युफैक्चरर होता है उनके पास से डायरेक्टली आईसी को मंगवाया था। और जब इस पीसीबी को डिजाइन करा था डेवलपर द्वारा, तो उस टाइम इसका जो तीन नंबर पिन है उस तीन नंबर पिन के साथ कोई भी कनेक्टिविटी नहीं रखा था, यानी कि नॉट कनेक्टेड. इसलिए क्या हुआ कि जो आईसी मैन्युफैक्चरर था उन्होंने सिर्फ और सिर्फ सात आईसी के अंदर पिन्स लगा के भेजा था, लेकिन मार्केट में जब यही सेम नंबर का आईसी निकाला है उनके साथ एट नंबर का आईसी यानी कि एट लेग के साथ वो मार्केट में निकाला है। तो इसमें कोई फर्क नहीं पड़ेगा दोस्तों, अंदर का सारे के सारे सर्किट बिल्कुल सेम है। तो आप लगा दीजिएगा, सिर्फ और सिर्फ सात ही कनेक्शन हमारे इस S M P S power supply के साथ होंगे, बाकी जो एक एक्स्ट्रा दिया गया है वो खाली रह जाएगा, आपको प्रिंट के साथ अटैचमेंट नहीं होगा। तो अभी फिलहाल के लिए मैं इस जगह पे इस आईसी को सही सलामत बिठा देता हूँ, उसके बाद आपको क्या करना है वो आपको बताऊंगा। लेकिन दोस्तों यहाँ पे और एक चीज़ है कि जब भी आप कोई एसएमडी आईसी को किसी भी बोर्ड के अंदर इंस्टॉल करोगे या वहां से इसको निकालोगे तो उसका हीटिंग टेम्परेचर के ऊपर विशेष ध्यान में रखना होता है। तो हीटिंग टेम्परेचर को कम करने के लिए हम लोग बहुत ही अच्छे क्वालिटी का पेस्ट को इस्तेमाल करता हूँ। उस पेस्ट आप किंगबो का इस्तेमाल करता हूँ, आप किंगबो पे जगह और भी बहुत ही अच्छे अच्छे क्वालिटी या अच्छे अच्छे कंपनी का पेस्ट मिल जाती है, वो आप इस्तेमाल कर सकते हो। तो देखिए जैसे मैं लगा रहा हूँ, थोड़ा सा मैंने पेस्ट लगाया हूँ। पेस्ट देने से क्या होगा कि जो हमारा हीट होना वो डायरेक्टली आईसी के पास नहीं जाएगा, वो थोड़ा सा इधर उधर डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा और हमारा आईसी ज़्यादा ओवर हीटिंग होने से बच जाएगा। तो हमारा आईसी आप दोस्तों लग चुका है। आप बारी आते हैं इसको टेस्ट करना। टेस्ट करने से पहले हम लोगों को आपको क्या बताया कि इसका जो पीडब्ल्यूएम आईसी था उसके साथ साथ मॉसफेट भी खराब हो चुका है। तो आप मॉसफेट का नंबर देख लीजिए इलेवन एंड सिक्सटी फाइव। तो हमें सेम नंबर का मॉसफेट को यहाँ पे लगाना पड़ेगा। हालांकि दोस्तों ये मॉसफेट सक्सेसफुल यानी कि हंड्रेड परसेंट खराब नहीं हुआ है, लेकिन इसका काम करने का क्षमता कम हो चुका है। तो आपको देखना पड़ेगा कि आपके पीसीबी या पावर सप्लाई के अंदर जो मॉसफेट लगा हुआ है उसका भी जो लाइफ है वो कम हो चुका है या नहीं। तो हमारे पास सेम टू सेम नंबर का मॉसफेट है, तो मैं वहाँ पे सेम टू सेम नंबर का मॉसफेट यहाँ पे लगा दूंगा। और यहाँ पे और एक चीज़ मैं आपको टिप्स में देना चाहूँगा कि कई बार हमारे S M P S power supply के अंदर ये वाला मॉसफेट खराब हो जाती है, उसके बाद सेम टू सेम नंबर का मॉसफेट लगाता हूँ, फिर भी हमारा S M P S power supply ठीक नहीं होता है। इसके पीछे का कारण यही है कि इसके अंदर जो P W M I C लगा होता है ना वो खराब हो जाता है और same to same P W M I C हमें मार्केट से नहीं मिलता है। तो उस सिचुएशन में हमें क्या करना पड़ता है, हमें मार्केट में जो मॉड्यूल मिल जाती है मॉडिफिकेशन करने के लिए वो हमें लगा के रिपेयर करना होता है। देखिए हमारा ये पावर सप्लाई बिल्कुल अभी ओके कंडीशन में आ चुका है। अब मैं आपको इसका आउटपुट का वोल्टेज चेक करके दिखाता हूँ कि हमें सही सलामत इसका आउटपुट वोल्टेज मिल रहा है कि नहीं। इसके लिए हम मल्टीमीटर को।
आउटपुट वोल्टेज को चेक करने के लिए मल्टीमीटर को डीसी पे सेट करना होता है, यानी कि डीसी वोल्टेज मापने के लिए, और एसी वोल्टेज मापने के लिए हमें एसी पर सेट करना होता है। तो अभी फिलहाल के लिए हमारा ये जो मल्टीमीटर है ये हमने सेट कर दिया हूँ। तो चलिए अब आपको वोल्टेज को चेक करके दिखाता हूँ। सबसे पहले जो स्टैंड बाय रिलीज होने से पहले बनती है वो 3.5 वोल्ट, यहाँ पे देखिए 3.45 वोल्टेज हमें देखने को मिल रहा है। और यहाँ पर भी कनेक्टर पर भी हमें 3.45 वोल्टेज आ चुका है। अब जो इससे अलावा दो वोल्टेज हमें मिलता है 28 वोल्ट, जो कि हमें यहाँ पे पहले 14 वोल्ट मिल रहा था, अभी 28 वोल्ट आ चुका है। और जहाँ पे वोल्टेज जीरो मिल रहा था वहाँ पे 40 वोल्ट आ चुका है। यानी कि हमारा ये वाली जो पावर सप्लाई है ये सक्सेसफुली रिपेयर हो चुका है। हमने ये जो अभी रिपेयर करा हूँ, जो दो कंपोनेंट्स हमने ये मतलब रिप्लेसमेंट करा हूँ, एक तो पी डब्ल्यू आई सी जिसका नंबर था S C one S three one one जिसका नंबर था, और, और एक दूसरा एक मॉसफेट था इलेवन एन सिक्सटी फाइव। तो दोनों को चेंज करने के बाद इसका आउटपुट देखिए बिल्कुल ओके हो चुका है। तो ये वाली वीडियो मुझे उम्मीद है कि आपको बहुत ही पसंद आया है और बहुत कुछ आपको सीखने को भी मिला है इस वीडियो के ज़रिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और इसी प्रकार के वीडियोस अगर आप आगे आने वाले दिनों में देखना चाहते हो चिप लेवल repairing का वीडियो, तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके जुड़े रहिए। हम फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए विश you all the best.